नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय हुआ है, इसकी वजह से अगले 48 घंटे किसान भाइयों के लिए बेहद ही खास रहने वाले हैं। कई राज्यों में भारी बारिश होगी तो कहीं पर ओलावृष्टि और कई राज्यों में पारा चढ़ने वाला है। मौसम विभाग के द्वारा नई लिस्ट जारी कर दी गई है। देश के कई राज्यों में तापमान धीरे धीरे बढ़ने लगा है। हालाँकि कुछ हिस्सों में हो रही बारिश और बर्फबारी से लोगों को राहत भी मिल रही है। देश की राजधानी दिल्ली में भी कोहरे का पूर्व अनुमान है, जिस वजह से न्यूनतम तापमान में गिरावट की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग ने बताया है कि असम और अरुणाचल प्रदेश में आज भी भारी बारिश का पूर्वानुमान है। वहीं पश्चिमी बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड और मणिपुर में बिजली कड़कने की संभावना है। इसके अलावा ओडिशा में आज और कल कोहरे का अनुमान जताया गया है। दोस्तों, देश का एकमात्र चैनल है जिस पर मौसम से जुड़ी बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी आप तक अपडेट की जाती है, इसलिए आप चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लें। मौसम विभाग की माने तो उत्तर पश्चिमी, पश्चिमी और पूर्वी भारत के हिस्से में अधिकतम तापमान सामान्य से तीन से पाँच डिग्री बढ़ेगा। हालाँकि बाकी हिस्सों में अगले पाँच दिनों में तापमान में कोई भी खास बदलाव होने की संभावना नहीं है। मौसम विभाग ने बताया है कि पहाड़ी इलाकों में पश्चिमी विक्षोभ का असर देखने को मिलेगा। पश्चिमी विक्षोभ के चलते जम्मू कश्मीर में 25 और 26 फरवरी को बिजली कड़केगी। वहीं हिमाचल प्रदेश में 26 को बिजली कड़कने की संभावना है। दिल्ली में दोस्तों पिछले 24 घंटे में कोहरे की संभावना थी, वहीं न्यूनतम तापमान गिरकर 13 डिग्री रह सकता है। साथ ही अधिकतम तापमान आज उनतीस डिग्री रह सकता है। साथियों, हम बात करें उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ की, तो यहाँ पर आज न्यूनतम तापमान 15 डिग्री और अधिकतम तापमान 31 डिग्री रहने का अनुमान जताया गया है। वहीं साथियों, तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में न्यूनतम तापमान 22 डिग्री जबकि अधिकतम तापमान 35 डिग्री रहेगा। चेन्नई में आज आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। बेंगलुरु में न्यूनतम तापमान 16 डिग्री और यहाँ आसमान साफ रहेगा। मुंबई में न्यूनतम तापमान उन्नीस डिग्री और अधिकतम 34 डिग्री रहने की संभावना है। कोलकाता में न्यूनतम तापमान 23 डिग्री जबकि अधिकतम तापमान 33 डिग्री रहने की संभावना है। कोलकाता में सुबह कोहरा और बाद में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। अहमदाबाद में आज मौसम, मौसम साफ रहने की संभावना है। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। दोस्तों देखिए, जैसे भी मौसम विभाग के द्वारा अपडेट आती हैं वही अपडेट हम आप तक पहुंचाते हैं। हम अपनी तरफ से दोस्तों कुछ भी इसमें नहीं लगाते, इसलिए दोस्तों अभी ही चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें और पाएँ घर बैठे मौसम से जुड़ी आपके राज्य की बिल्कुल सटीक जानकारी। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।